नमस्कार मित्रों, आज हम लोग देखेंगे कि निबंध UPSC 2022 में पूछा गया निबंध है, आर्थिक समृद्धि हासिल करने में वन सर्वोत्तम प्रतिमान होते हैं। तो इसको हम कैसे लिखेंगे? अभी मैंने एक मॉडल निबंध चित्रात्मक रूप में प्रस्तुत किया है, देख सकते हैं आप कि आर्थिक समृद्धि हासिल करने में वन सर्वोत्तम प्रतिमान है। निबंध दो हज़ार UPSC 2022 में पूछा गया है। तो हम इसको ऊर्जा पिरामिड, जो हम लोग पर्यावरण में भूगोल खंड में पढ़ते हैं, उसको कैसे हम अर्थव्यवस्था से लिंक कर सकते हैं, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो कहने का मतलब है कि जिस तरह से प्रश्न पूछा जा रहा है वह हमारी विश्लेषण शक्ति को जानने की दृष्टि से पूछा जा रहा है। आप देखिए, जो चीज़ें आप पर्यावरण में पढ़ रहे हैं उसको अर्थव्यवस्था से कैसे लिंक कर पाएंगे, ये हम लोगों को सीखने की ज़रूरत है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ऊर्जा पिरामिड है, सूर्य से ऊर्जा जो है पौधों को मिलती है और पौधे जो है यहाँ पर उत्पादक हैं। फिर जो है पौधे सूर्य से ऊर्जा लेकर और CO2 ग्रहण करके और नीचे से जल लेकर जो है क्या करते हैं, खाना बनाते हैं प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा। और यह जो है खाद्य, इसको जो है प्राथमिक उपभोक्ता ले खाते हैं और प्राथमिक उपभोक्ता को द्वितीय उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता तृतीय उपभोक्ता, और इस प्रक्रिया में श्वसन द्वारा ऊर्जा का ह्रास होता है। और जब ये लोग मृत हो जाते हैं तो अपघटक, इनका अपघटक कौन है, बैक्टीरिया और कवक है, इनका जो है अपघटन करते हैं और पुनः जो है जो अपघटित चीज़ें हैं वो मृदा में मिल जाती हैं जो पौधों द्वारा यूज की जाती हैं। अब देखिए अर्थव्यवस्था में क्या होता है कि बहुत सारी जो सबसे पहले इनपुट के रूप में मानव संसाधन होते हैं। जैसे कोई कंपनी है, कंपनी में कार्य करने के लिए क्या क्या चाहिए, भूमि चाहिए उसे, सबसे पहले कंपनी स्टेब्लिश करने के लिए कच्चा माल चाहिए, खनिज चाहिए, ऊर्जा संसाधन चाहिए, मानव संसाधन चाहिए। और सरकारी नीतियाँ उन्हें क्या करेंगी, बाहर से सपोर्ट करेंगी, ऋण, शिक्षा, स्वास्थ्य अच्छा करिएगा ताकि मानव संसाधन अच्छा हो पाए, है ना। फिर मैन्युफैक्चरर होता है, मैन्युफैक्चरर वो क्या करता है, वो वस्तुओं का उत्पादन करता है और फिर उससे अगले स्तर पर उपभोक्ता होता है। अब इन सब के द्वारा जो उत्पादन प्रक्रिया और उपभोग प्रक्रिया में जो वस्तु बचता है वह जो है उसका पुनः रिसाइकिल होता है। ये Circular economy मतलब कि उसको पुनः जो है रीयूज किया जाता है, रिसाइकिल किया जाता है। ठीक, तो यह चक्रीय अर्थव्यवस्था का यहाँ पर स्थापित होती है। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं यह सतत विकास का एक माध्यम है। जब इस तरह आप जो है प्रकृति से सीख कर, प्रकृति का अनुकरण करके जब आप कोई मॉडल स्थापित करते हैं तो वह जो है सतत विकास हो, का मॉडल होता है। और उसके माध्यम से आप जो है पर्यावरण और जो हमारी आर्थिक गतिविधियाँ उनमें एक संतुलन स्थापित कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं हम लोगों को अपने पढ़ने की दृष्टिकोण में भी परिवर्तन करने की ज़रूरत है कि एक जगह कहीं पढ़ रहे हैं उसको कैसे दूसरी जगह लिंक करेंगे, भूगोल की चीज़ें, पर्यावरण की चीज़ें कैसे हम लोग अर्थव्यवस्था से लिंक करेंगे, इसको भी सीखने की ज़रूरत है। इस प्रकार आपको समझने में बहुत आसानी हुई होगी इस वीडियो के माध्यम से। आगे हम लोग ऐसे ऐसे निबंध जो है को लाते रहेंगे। धन्यवाद।